हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं मनोविकार सेख्ष्रोग संवोंद अधा वैसन मुक्ति तग्य हूं महाराष्ट्र में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूं आए फिर से आपका स्वागत करता हूं आज मैं आपसे बात करने वाला हूं कि बार-बार जो विचार आते हैं और कितने गंदे विचार आते हैं उसके बारे में क्या करना चाहिए कभी सारे patient हैं उसमें से मैं एक दो-तीन patient का ही जगर करूंगा जो बहुत ही ज़्यादा परेशान है एक है संथ एक्टूरी PRभचन करके वह गुमते रहता है काफी जगज आता है लोगों को प्रभचन करता है लोगों को अच्छी बाते बताता है मगर मेरे पास मैं इलाज करन के लिoti आता है उसका नाम में बदाऊंगा ने क्योंकि सिखरेशी एकrü है करके मगर वो मुझे आकर हो जी प्राइवेट में मिलता है बोलता मैं लोगों को सब कुलता हूँ मगर मुझे बार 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 मेरा मेरी विष्ठा खाने के मतलिý टौइलेट मेरा मेरी संडास खाने के विचार आते हैं इतने बार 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 कि मैं कंट्रोल नहीं कर सकता है उसको पता है कि यह विचार है उसने कभी किया भी नहीं है वो कभी करेगा भी नहीं उसको मालूम है वो कभी उसकी संडास खाने वाला है नहीं और तभी उसको इतने विचा वीचार आते इतने घंदे विचार बार बार आते उसको यह वह यह कर ओठाव कि मैं करू किया यह वीचार transf17 कि दूसरा एक पिशिंट है कि वो यह बहुत बड़ा वेक्ति है उसका भी नाम में ले सकता नि उसको बार-बार बार-बार विचार ऐसे आते हैं कि वह वो अपनी मा के साथ में सेक्स कर रहा है, जैसे उसकी मा उसको सामने दिखती है, तो उसको मा के सेक्शल ओर्गन्स दिखते है, मतलब वही सामने विचार आते है, उसकी तरफ नजर जाएगी, उसको ता कि मैं सेक्स करूँगा, उसको मालूम है कि ये कभी होने वाला है ने, य तीसरा वेक्तिव, मैरिड है शादीशुदा है उसको इतना पक्का पता है कि उसकी जो पत्निय है उसका केरेक्टर बहुत अच्छ है कोई प्राबल्लेम नहीं मगर बार-बार-बार-बार विचार आते हैं कि ये लोगों के साथ में है और किसके तो भी साथ में लगे वी है और ये सेक्स कर रही है चोड़िशिप पर जाते हैं और वो सेक्स कर लेती होंगी मालूम है उसको कि ऐसा नहीं है वो करेगी नहीं मतलब वह 100% शुर है वो ऐसा पागल बन नहीं है उसका उस कैसे आपके विचार आते हैं मैं ऐसा कभी किया नहीं कभी करूंगी भी नहीं मगर उसको बार-बार विचार आते हैं तो यह obsession की बिमारी बार-बार बार वह विचार आना उनको तो काफी दवाई दिया मैंने क्योंकि ऐसा बोला जाता है कि obsession में serotonin बढ़ाने के दवाई हम देते हैं या क्लूमी प्रेमिन जो दवाई है इससे भी neurotransmitters जो है उनकी level बढ़े जाती है brain के तो उससे फायदा होता है वो देने के बाउजुद भी उनको 50 प्रतिशत आ रहा है फिर मैंने को यह बताया कि देखो आपको मांस्वचार कांसिलिंग लेने पड़ेगी हिप्नोसिस करने पड़ेगी क्या है कि हम conscious mind को बाजय में कर देते हैं लॉजिकल में को बाजय में कर देते हैं और सिधा subconscious mind में सूचना देते रहते हैं तो उसको मैंने बार-बार-बार-बार उनको मैंने बुलाए हिप्नोथेरपी के लिए को सूचना आई दिया बार-बार subconscious mind में जब हमरिंग किया सूचना दिया कि जो विचार जो है वो विचार है वो विचार आटोमेटिक आपको आ रहे हैं वो आपके विचार है यह मशिनरी है ब्रेन है उसमें आटूमेटिक आटूमेटिक विचार चल ला हुए विचार तुमने लाने हैं तुम खुल लाते भी नहीं है तूसको जस्ट बाजी में रखो इसको ब्रैकेट में डालो वो automatic है वो मैं नहीं हूँ वो मेरे विचार है वो मेरे पास में है वो मेरे आते रहते है उसमें मेरा कुछ हक नहीं है उसमें कोई अधिकार नहीं है मतलब मैं उसको ला नहीं रहा हूँ ना मेरे विचार है वो automatic है और वो आते रहते हैं उसके तरब हमने ख्याल देने का निए वो बाज़े में रखने के और काम करना है हमारे काम के उपर जब उनको मैं ऐसा कॉंसिलिंग भी किया अप्टमेटिक विचार आते हैं उसके बारे में चर्चा किया थाट स्टॉप टेकनिक करके एक है कि थाट स्टॉप कैसे करना वो तेकनिक उनको सिखा ए हिप्नोसिस में और काउंशिस मैंड को भाज़े में करके सबकाउंशास मैंड में सूचनाय देने का वो तरीका सिखा ए और उनको बुला है और यह सब करने के बाद में आज उनको करीब करीब 90% आराम हो चुका है 90% बोलते हैं कि हमारा जीवन ही सुधर गया लिए इतना संभव है कभी-कभी कुछ लोगों का ऐसा होता है कि 10-10 साल से ऐसे ओप्सेशन के सिम्टम्स लिए हमारे पास में आते है कुछ लोग उसके उपर combustion भी करते है मतलब उसके उपर action भी करते है और वो action को इतनी तकलिब दे होते हैं कि बड़ा problem हो जाते है एक-एक drum पानी का खलास कर गालते है आजकल पानी का इतना problem है पूरा हाथ धोने में, पेर धोने में, असनान करने में में पानी खतब घरे के लोगों को बार-बार अस्मान करना लगा थे दस-दस साल से विमारी है उनको सब तरह का इलाज, मानसोब चार, सम्मून उपचार करने के बाद में फायदा नहीं हो रहा है तो कुछ पेशेंट के लिए हमने फिर शॉक टीटमिन भी हमने कोशिच किया उसमें उनको फायदा हो गया और वो भी हम मतलब कर सकते हैं इनमें इलेक्ट्रिक करंड हम देते हैं उनको फायदा हो जाता है तो इसी यह जो बिमारी है यह एक से दो टका लोगों को होती है अपसेसिव कंपलसिव डिसॉडर बार-बार विचाराना और उसकी बिमारी और ह बड़से आप ग्रूप के उपर शेयर करो ताकि छोटा सा भी मतलब प्रॉब्लेम हो और शुरुवात हुए होंगे उनको तो जल्दीरी विलाज करते हैं यह बिमारी का तो हंड्रेड प्रसेंट की और संभव है तो आपके ग्रूप के उपर शेयर करो आपको यह वीडियो हमारा जो मिशन है मेंटल हेल्फ फॉर हॉल सबके लिए वांसिक स्वास्ते और एडिक्शन फिर इंडिया उसमें आपका जरू लग जाएगा थैंक यू बेरी मुच